Hello guys, welcome back to my channel. तो गाइस अगर आप भी कहीं जॉब के लिए देख रहे हो तो cognizant की तरफ से आ रही सबसे बिगेस्ट ऑफ कैंपस ड्राइव के बारे में मैं आपके साथ इस वीडियो में बात करने वाला हूं। ये hiring गाइस फ्रेशर्स के लिए रहने वाली है और ये आईटी प्रोग्रामर ट्रेनिंग के लिए ये hiring करने जा रहे हैं। तो अगर आप भी 2024 बैच के कैंडिडेट हो और आपके पास बी बीटेक या अगर थ्री इयर्स की भी डिग्री है तो गाइज आप लोग इस hiring के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो गाइज मैं आपको cognizant hiring से रिलेटेड सब कुछ इस वीडियो में डिटेल्स बात करने वाला हूं। तो गाइज अगर आप भी इंटरेस्टेड हो cognizant में तो आप लोग वीडियो को एंड तक देख सकते हो। तो चलिए गाइज वीडियो का स्टार्ट करते हैं।
तो गाइज cognizant गाइज आप लोगों के लिए सबसे बिगेस्ट hiring अपडेट लेकर आई हुई है, जो कि गाइज ऑफ कैंपस ये hiring रहने वाली है। ये गाइज आईटी प्रोग्रामर ट्रेनिंग के लिए ये hiring निकाली हुई है, जो कि गाइज आज की सबसे बड़ी अपडेट मैं आपको बता रहा हूँ, जिसमें गाइज आपको जॉब डिस्क्रिप्शन जो बताऊंगा उसमें पहला जो पॉइंट आपको होने वाले हैं कि किस पोजीशंस के लिए होने वाली है, फिर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होने वाली है इसकी, जब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, फिर रिक्वायरमेंट्स क्या होगा, फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होने वाली है, ये सब कुछ गाइज आपको बताने वाला हूँ। साथ ही गाइज सीटीसी क्या रहने वाले हैं, लोकेशन क्या होगी, ये सब कुछ आपको इस वीडियो में मैं डिटेल्स बात करने वाला हूँ। तो गाइज ये वीडियो आप लोग के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होने वाली है। सबसे पहले गाइज इनकी ग्रेड के बारे में जान लेते हैं, जो कि प्रोग्रामर ट्रेनिंग के लिए ये hiring निकाली हुई है। लोकेशंस गाइज चेन्नई, कोयम्बटूर, बैंगलोर, पुणे, कोलकाता के लिए रहने वाली है। तो अगर आप लोग इस लोकेशन पे फ्लेक्सिबल हो रीलोकेट होने के लिए तो गाइज आप लोग अप्लाई कर सकते हो। और गाइज cognizant में जब आपके सिलेक्शन हो जाएंगे तो आपको five days per day office से वर्क करना होगा, जो कि मैंडेटरी इन्होंने बोला हुआ है। कंपनसेशन गाइज आपके दो लाख बावन हज़ार पर एनम सैलरी होने वाली है। उसके बाद इनकी जॉब डिस्क्रिप्शन की बात कर लें तो गाइज यहाँ से आप लोग पढ़ लेना क्या क्या डिस्क्रिप्शन में इन्होंने बोला हुआ है, ये आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है। इसके बाद स्किल में क्या क्या रिक्वायरमेंट है ये आप लोग यहाँ से देख सकते हो। Good time management skills first point इन्होंने बोला हुआ है। Second point good written and verbal communication skills, third team work and collaboration के बारे में इन्होंने बताया। प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स इनकी रिक्वायर्ड है। क्रिएटिव थिंकिंग होनी चाहिए, strong analytical skills and critical thinking, ये इनकी स्किल्स रिक्वायर्ड है। तो गाइज आप लोग पास ये जो स्किल है ये होना चाहिए। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट गाइज आप लोग के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होने वाली है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया गाइज अगर आप 2024 बैच के कैंडिडेट हो और तीन साल के फुल टाइम डिग्री प्रोग्राम आपके पास है तो गाइज आप लोग अप्लाई कर सकते हो। ये गाइज बीसीए कैंडिडेट के लिए भी इंपॉर्टेंट, अगर आप बीसीए कैंडिडेट हो गाइज आप लोग अप्लाई कर सकते हो। At the time of registration consistent academic record of minimum of sixty percent in tenth, twelve, diploma and UG with no standing arrear in a current education. जब भी आप रजिस्ट्रेशन करो तो आपके टेंथ में, ट्वेल्व में डिप्लोमा या यूजी की डिग्री है तो मिनिमम सिक्सटी परसेंट आपके मार्क्स होने चाहिए। साथ ही गाइज कोई भी एरियर बैकलॉग नहीं होना चाहिए आपके करंट एजुकेशन में। थर्ड पॉइंट गाइज इन्होंने बोला at the time of joining all recruits need to have a minimum sixty percent aggregate in pursuing degree With no standing arrear. Fourth point इन्होंने बोला हुआ है student applied for evaluation and waiting for result would be validated within initial stage score declare. तो गाइस सबसे बड़ी अपडेट ये बता रहे हैं। Next point, appropriate CGPA to percentage conversion to be consider as per university norms. और गाइस इन्होंने भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में बताया हुआ है कि आप लोगों को इंडिया में किसी भी लोकेशन पे ये लोग रीलोकेट कर सकते हैं, आपके शिफ्ट में वर्क होंगे टेक्नोलॉजी डोमेन में, including work from office location होगा एंड बिजनेस रिक्वायरमेंट, तो आपको ये देख लेना क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए। सेकेंड पॉइंट इन्होंने बोला हुआ है कि स्टूडेंट को will get the communication only to register email ID in super set पर जो भी जिस आईडी से रजिस्टर किया होगा उसी से आपको कम्युनिकेशन आगे के मिलने वाले हैं। ये तो गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई। अब स्टूडेंट की इन्फॉर्मेशन के बारे में बात कर लेते हैं। मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स फॉर रजिस्ट्रेशन के लिए क्या क्या होना चाहिए। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन के लिए आपके पास लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होने चाहिए जो कि रेज्यूमे में अटैच हो। पैन कार्ड अगर नहीं है तो तुरंत आप लोग अप्लाई कर दो, ये मैंडेटरी डॉक्यूमेंट है आपके Onboarding के लिए। If don't have your last updated in PAN card kindly get it updated. तो गाइज आप लोग पैन कार्ड आप लोग अपडेट करने कर लेना, ये आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है। और भी गाइज इंटरव्यू के लिए कुछ मैंडेटरी डॉक्यूमेंट है, देख सकते हो यहाँ से। All academic documents including college ID card, school college UG marksheet, ये सारे इंटरव्यू के टाइम में आपके पास होना चाहिए। इंपॉर्टेंट नोट गाइज यहाँ बताए हुए रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड, तो आप लोग यहाँ से एक एक पॉइंट पढ़ लेना। और hiring प्रोसेस की अगर बात कर लें तो अगर आप भी I T P T hiring process में जा रहे हो और टेंटेटिव टाइमलाइन के बारे में नहीं पता तो आपको मैं सब कुछ वन बाय वन बताता हूँ। वन स्टेप रजिस्ट्रेशन के लिए सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, ये जुलाई ऑनवर्ड तक आपको कर लेना होगा। इसके उसके बाद गाइस जब आप रजिस्ट्रेशन करोगे तो आपके रेज्यूमे वगैरह स्क्रीनिंग होगी। जब स्क्रीनिंग कंप्लीट हो जाएगी देन गाइस अगर आपके स्क्रीनिंग में अगर आप क्लियर करते हो देन राउंड वन के लिए आपको मेल आएंगे जो कि कम्युनिकेशन असेसमेंट वगैरह होगा। इसमें अगर आप इसको क्लियर करते हो देन आपको राउंड टू की मेल आने वाली है जो कि अब एप्टीट्यूड असेसमेंट होने वाले हैं। ये सबसे बड़ी अपडेट है गाइज। अगर ये भी आप क्लियर करते हो तो all assessment select to appear for interview, तब गाइज आप डायरेक्ट राउंड थ्री में इंटरव्यू के लिए अपीयर हो गए। तो गाइज इनके तीन राउंड होने वाले हैं असेसमेंट वगैरह hiring प्रोसेस में, round one, round two and round three. तो गाइज अगर आप तीनों सेलेक्ट हो जाते हो उसके बाद गाइज लेटर ऑफ इंटेंट आपको देखने को मिल जाएंगे और उसके बाद कुछ दिन के बाद आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी। तो गाइज सबसे बड़ी अपडेट है गाइज मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से जाके गाइज आप लोग डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए गाइज आपसे फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।